तीक अचीप होवह और यहां पर कहता है कि स्टोर वाइजसक्राइब हमारे डिपार्टमेंटल है क्लेक्पुलेत करना है प्रॉफिट ध्री डिपार्टमेंट नेमली एक रेडियो डिपार्टमेंट है और एक refrigerator department है और एक washing machine department है यानि इनका काम electronic वगर का है तो एक radio department हो गया एक washing machine और एक हो गया हमारा refrigerator का separately for month gen 2021 he informed that gross profit sales 3 department बोलता है कि पहले वाले department पे इतना कमाई है दूसरे वाले पे इतना है यानि जिस सवाल में आपको gross profit देगा न तो एक चीज़ ध्यान रखना वहाँ पे आपको closing stock देखने को नहीं मिले शायद क्योंकि gross profit दे ही दिया तो आपको वहाँ से क्या निकालना पड़ेगा closing stock balancing figure निकालना पड़ेगा ठीक है कहता है respectively on turnover indirect expense charge proportionate the department turnover कहता है जितने भी हमारे indirect expense है वो किसमें charge होगा turnover पर यानि sales के ratio में बाटा जाएगा the following expense आफका department का given opening stock given है आपका purchases given है आपका direct expense given है आपका sales इसमें कोई समस्या ही नहीं है हर department का दे रख है बस लिखने की बात है यहां पड़ते हैं कहता है total indirect expense for the month including those related department 55,000 रुपए है on total sales और total sales जो है वो हमारा बीस लाख टोटल से बीस लाख पचास हजार कैसे आएगा इनको एक बार जोड़ो कि यह कौन से महिने के कहता है जैन नहीं बन रहा कहता है total indirect expense for the month जैन आपका including those related to other department were 55,000 on total sales ओके यह सिर्फ इस department का खर्चा नहीं है यह जो खर्चा दे रखा है 55,000 यह other department से भी related है total sales दे दिया चलिए प्रिपेर डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग और प्रॉफित और लॉस अकाउंट असर्टेन दा profit and a net profit for after making 10% reserve on stock at the end of the year मजे की बात देखो यहां पर सीधा बता दिया कि जो स्टॉक है उसके उपर 10% का रिजर्व है तो यहां पर जीपी रेशो भी नहीं निकालना सीधा जो क्लोजिंग स्टॉक है उसके उपर फटा-फट 10% 10% हम क्या करेंगे निकाल लेंगे ठीक है तो मैं यहां पर अगें ट्रेडिंग पी एंडल और जर्नल जर्नल का तो यहां पर कुछ लग नहीं रहा बाकि जर्नल में क्या जा सकता है इंडारेक्ट एक्समेंस पी एंडल में डालेंगे जर्नल का कुछ बात ही नहीं कह रहा है यहां पर तो कि एक डिपार्टमेंट कि दो डिपार्टमेंट कि तीन डिपार्टमेंट कि अब यह तीनों डिपार्टमेंट इधर भी आ गया कि एक जब चिपार्टमेंट कि एक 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 16 बार कर दो स्टार्टमेंट कि एक वह तीन कि एक एक चलिए सिंपल तरीके से देखते हैं यह हमारे डिपार्टमेंट ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ठीक है सबसे पहले क्या लेखे लें टू ओपनिंग इस्टॉ क्या गीवन है उपनिंग स्टॉक येस गीवन है कितने है दो अससी और डेड़ लाग परचेज गीवन है परचेज कितने गीवन है कि चाले सब्सक्राइब कि बीच वाले चालिस है न डारेक्ट एक्स्पेंस टारेक्ट एक्सपेंस 40 है विस्प है और 15200 आप सब्सक्राइब है अब बनाना चाहते तो बनाईए नहीं बनाना चाहते मैंने सवाल नमबर वन में टोटल का कॉलम रखा था, टू में नहीं रखा, तो मेरी मर्जी है, मैं बना लेता हूँ कई बार, स्पेस के अकॉर्डिंग कई बार नहीं बनाता, सर डारेक्ट एक्स्पिंस के बाद सेल्स, सेल्स बाइ साइड में आ जाएगा, सर, सेल्स कितने कैं है, चार पचास, चार पचास के बाद कितना है हमारा, और क्या है, 3.50 ठीक है, कहता है, टोटल इंडारेक्ट एक्स्पिंस, यानि सर यहां से यहां तक देखा जाए तो ट्रेडिंग बन गया, और इसके नीचे का हिस्सा क्या होगा, का पी एंडल कहता है टोटल इंडारेक्ट एक्समेंस फूर दा मन्त ऑफ जैन इंक्लूडिंग दोज रिलेटिंग टू अधर डिपार्टमेंटल 55,000 रुपए के जन्वरी में था एंड टोटल से बीस हजार मतलब कहने का मतलब है इतने सेल पे इतने सेल पे इतने का खर्चा बना लेकिन हमारा सेल्स तो यह है ना तो हम इसको परपोस्ट नेटली बातेंग और कहता ही कि रेस्पेक्टिवली टरन ओबर इंडारेक्ट एक्समेंस चार्ज पर पोस्टनेटली टरन ओवर जो सेल्स है उसके रेशो में करना है हमें कि समझ रहे हैं न्यानि सर आप समझ किसका डिपार्टमेंट का रेडियो डिपार्टमेंट मैंने नाम ने लिखा रेडियो रेफिजिरेटर और क्या था एक वासिंग मसीन रेडियो रेफिजिरेटर वासिंग मसीन ठीक है अब चलिए यहां बात कर रहे हैं सर किसका एक तो रेडियो डिपार्टमेंट है इसका से इसका सेल्स कितना है पांच चालेश और एक कौन सा है वासिंग मसीन है इसका सेल्स कितना है तीन पचास अगर इन सभी डिपार्टमेंट का सेल्स को मैं जोड़ दू तो कितना सेल्स बन रहे हैं तेरा लाख हाला कि यह जो खर्चे हैं वो जो खर्चे हैं वो इस रेशो में बट जाने चाहिए 55,000 इस रेशो में लेकिन क्या कहता है यहां पर कहता है कि indirect expense for the month जैन including those related to other department मतलब जो इससे और इससे अलग total कितने का 55,000 और total sales 55,000 यानि इतने sales करने पे यह 55 का खर्चा हुआ है यानि आपका 13,40,000 के खर्चे सेल करने पे खर्चा नहीं हुआ ये ये कितने सेल करने पे हुआ है ये 20,00,000 पे तो अगर हम रेशो निकाले तो बहुत सिंपल सी बात है कि भीया 55,000 का खर्चा हुआ और इसको डिवाइड अगर मैं 20,50,000 कर दूँ तो एक रुपिया पे खर्चा आ गया ये मैं मान लो सिंपल सी बात है ऐसे नहीं समझ मारा तो मेरे 100 रुपे का खर्चा हुआ और मेरा 200 रुपे का सेल करने पे खर्चा हो रहा है अगर मैं 200 रुपे का समान बेचूँगा तो 100 रुपे का मेरा खर्चा होगा घ्यान देना 200 रुपे का अगर मैं समान बेचूँगा तो 100 का खर्चा होगा तो एक रुपे का बेचूँगा तो कितना खर्चा होगा नहीं समझ में आई बात अगर 100 रुपे का समान बेचोगे तो 100 रुपे का खर्च आएगा और 1 रुपे का समान बेचोगे तो कितने का खर्च आएगा एक का अगर 100 का समान बेच रहे हो 100 का खर्च आए तो 1 रुपे का समान बेचने पे 1 का ऐसे ही मैंने बोला 200 रुपए का समान बेचोगे तो खर्चा आएगा 100 रुपए का तो एक रुपए का समान यानि दो रुपए का समान बेचोगे तो खर्चा आएगा एक रुपए का यही होगी न बात तो एक रुपए का समान बेचोगे तो कितना खर्चा आएगा 50 पैसे त को आपको जो सेल्स हेए से डिपार्टमेंट करेंगे तो इस डिपार्टमेंट को आजाएगा ये खर्चा 1 रुपय के आया इससे multiply कर देंगे तो इसका जाएगा इससे multiply करेंगे तो इसका आजाएगा इससे multiply करेंगे तो इसका जाएगा यानि तीनों department का अगर मैं खर्चा निकालो तो हाला कि एक मैं करके दिखा देता हूं जो कि 450 होगा तो 450 divided by पच्पन हजार यह आ गया हमारा बारा सो तीहत्तर रुपे हैं तो यह इस डिपार्टमेंट का खर्चा आया कि कहने का मतलब है सर यह पच्पन हजार रुपे सिर्फ इन तीन डिपार्टमेंट का नहीं है इन इसके अलावा भी कहीं खर्चा हो रहा है समझ रहे हैं अब दूसरे का निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे यह पहले का होगा दूसरे का मैं इधर निकाल देता हूँ 55,000 रुपे खर्चा है सर और किस पे 20,000 20,005 अजार पे और एक चाहिए में 5,00,000 तो 55,000 divided by 20,50,000 into में 14,000 487 कहलो 488 कहलो आपकी मर्जी है थर्ड वाले का कैसे निकलेगा सर थर्ड वाले का अगे इन 55,000 डिवाइड करेंगे हम 20,50,000 और मल्टिप्लाई कर जगह नहीं है इसलिए ऐसे लिख देता हूँ 350 बताइए क्या रहे है 9,360 पहले समझ में आये क्या कर रहे हैं तो यानि सर अब इन तीनों को अगर आप जोड़ोगे ना तो 55,000 नहीं बनेगा क्यों नहीं बनेगा 55,000 55,000 तो सर धेर सारा एक्स्पेंस है वो सिर्फ इस तीन डिपार्टमेंट के खर्चे नहीं है इस तीन के अलावा भी होगे क्या कहता है ये इन डारेक्ट एक्स्पेंस फोर दा मन्त अफ जैन्वरी इंक्लूडिंग दोज रिलेटिंग टू अधर डिपार्टमेंट मतलब इससे तो रिलेटिड है इसके अलावा और भी होगा जो नहीं बता रहा तभी तो आपको सेल्स इसने 20,50,000 दिया है यानि जो अधर डिपार्टमेंट के भी जो हमारे सेल्स होंगे आजाएगा हमारा इंडारेक्ट एक्समेंस क्या आजाएगा 12,000 और 14,000 और 93,000 अब सर्च यहां पर कहता है इस टॉक रिजर्व भी है कहता है कि अधर टेडिंग और प्रॉफित लॉस असर्टें ग्रॉस प्रॉफित और नेट प्रॉफित सर ओपनिंग पर नहीं है रिजर्व किस पर है कै्या अगर बोला जाए तो आपको पता चल गया कि लिर ली किसकी बात चल रही है ठीक है तो अब आजाते हैं हम फटा फट से यहां पे उसने gross profit का rate भी दे रखा है सर सर जीपी का rate पचास चालिस और तीस तो मतलब मैं इन सब का gross profit निकाल सकता हूँ अगर जीपी की बात करें तो इसका होगा कितने परसंट पत्यस इसका कितना होगा चालिस परसंट तो पांच चालिस का 40 परसंट कितना होगा गर सर अगर इसको हमारा में अलब तो यह ही होता था निकालना और यह वाला तो सवाल में दे रखा है तो यहां पर अब जो निकलेगा ना वो निकलेगा क्लोजिंग स्टॉक जो की निकलने वाला है अब बैलेंसिंग फिगर है समझे तो अब क्या करेंगे हम बीस अजार स्वारी दो लाक तीन लाक और चारिस पान सो और टू तू फाइव सैवन सिक्स्टी फाइव पाइव पाइव हंड्रेड सैवन सिक्स्टी फाइव माइनस चार पचास क्लोजिंग स्टॉक आ गया तीन लाक पंद्रह हजार पान सो समझे ऐसे दूसरे का देख लेते हैं इस चालीस हजार तीस चारसो तो घ्यारा चेंग दो ग्यारा छेस्सव बर्सक्राइब लिख दिया है कितना था है दो सोला ना यह करा टेज़िट आ गया है दो लाग सोला हजार है कि इसका टोटल बन रहा है सर पांच लाग 66,000 566,400-540 26,000 यह 40,000 है चार लाग है और कोश्चन में 40 है और प्रिंटिंग रह गया होगा कोई बात नहीं है दो के बाद पॉइंट भी कॉमा लागा रहा है हम तो इसके हिसाब से चल रहे हैं न चलने तो फिर आपको करना को तो करी लोगे आप ठीक है न आगे देखते हैं कि पंदरह हजार कि अगर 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 माइनस में तीन सत्तर दो सो ठीक है अब जो इसका स्टॉक रिजर्व निकलेगा वो इस अकाउंट में थोड़ी जाता है वो तो कहां जाता है जर्नल जो कि हम लास्ट में कर लेंगा अभी रुख जाओं यहां से जीपी आ जाएगा हाला कि ट्रेडिंग प्रॉफिट यहीं तक बोला था फाइनल प्रॉफिट नहीं बोला लेकिन हम फिर भी बना रहें आपके यह बुक से मैच नहीं होगा सवाल क्योंकि इसमें मिस्प्रिंट था थोड़ा सा जो भी बताएं बच्चोंने के सर 40,000 के जगह पर 4,000,000 होगा आप उसको ऐसे कर लीजिए वहां चेंज करेंगा सारा ठीक हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है टू नेट प्रॉफिट है दो लाग पच्चेस हजार है वह अलग जैनल में निकालेंगे न इस टॉक रिजर्व की तो जगह जैनल प्रॉफिट है लॉस में यह एक लाग पांच हजार रहे है तो दो पच्चेस माइनस एक सो बीस ठीहत या ग्या टू वन टू नाइन टू सैबन दो लाग सोलह हजार माइनस में 144 डबल एट वन डबल फो डबल एट तू जीरो वन फाइव वन टू यहाँ गया एक लाग पांच हजार माइनस में तिरानवे नबे यहाँ गया हमारा पिच्चानवे छेसो दस यहाँ तक समझ में आया प्रहलें यहाँ तक देख लीजिए सर टोटल का कॉलम नहीं बनाना आपकी इच्छा है टोटल का कॉलम आप बनाए ना बनाए वो आपके उपर टोटल डिपेंट्स होड़ें बनाना चाहते है तो बना लो क्योंकि एक जगह और हो बन जाएगा अगर मेरे पास लगा बनाना इस पेस वैसे टोटल से एक्जामन को कोई लेना देना नहीं है और आप यह भी अब्जर्व करोगे टोटल से आपका कोई फाइदा भी ज्यादा तर जैनल ही नहीं होता है वो तो सरफ हम अपने लिए बना लेते हैं किसी कॉलम में हो जाएगा ना तो चलिए अब ए कि यह आगा है जर्नल कि प्रॉफिट एंड लॉस तो सबसे पहले बाई साइड में आ जाएगा नेट प्रॉफिट नेट प्रॉफिट किसे आएगा सर एक रेडियो है रेफिजरेटर है और वासिंग मसीन है तो इनका आगया 2,12,927 और एक का आगया 2,1512 यह ज़्यादा नहीं लग रहा मुझे अच्छा ठीक है 2,1512 और एक का आगया हमारा 95,610 ठीक है अब यहाँ पर क्या आजाएगा टू स्टॉफिट रेडियो पे रेफिजरेटर और वासिंग पर कैता है 10 परसेंट निकालो यह ज्यानि इस से मुश्किल वाले पॉंट थामने करी लिए जिसके अंदर हम खुदी परसेंटेज निकालते और खुदी पता करते हैं यहां तो डैरेक्ट परसेंटेज दे रहाएगे तो बहलेग इसके बाद दूसरे का गलत आपके बुक से मैच नहीं होगा क्यूंकि वहां पर एरर है 26 चालिस मैं अपने हिसाब से लेके चल रहा हूं इसको तो यह आगया हमारा 26 चालिस इसके बाद आगया 370200 का 10 परसंट यह आगया हमारा 37 020 तो टोटल आगया 31 55 यह आगया 31 210 और यहां आएगा टू नेट प्रॉफिट 212 927 2 0 1 5 1 2 9 5 6 1 0 5 1 0 4 9 5 1 0 0 4 9 5 1 0 0 4 9 माइनस में 71 210 यह आपका आगया 438839 बताइए कोई डाउट यह प्रॉफिट भुक से मैच नहीं होगा अगेन मैं बता देता हूं क्यूं नहीं होगा क्यूंकि हमने परचेश के फिगर को 4 लाग जो कोशन में था उसके अकॉर्डिंग किया है मिस्प्रिंट कोशन में आंसर बता रहे हैं तो हमने आंसर को देखा नहीं उसके अकॉर्डिंग के है क्लियर है बताइए कोई डाउट यह था आपके बुक का कोशन नमबर 3 टोटल ज्यादा सवाल नहीं है इस बुक में इस बुक में आपके साथ 8 सवाल है दिखाने एक बर में चार पांच होगा तो ठीक नहीं तो मैं तो कराऊंगा ही चार पांच होमवक में देते हैं और टोटल कितने आठ ही हैं कितने हैं दस है सब में एक ही है अब देखे कोशन नमबर 8 भी होमवक में लिख लीजिए क्योंकि यह इस टाइप का कोशन हम पहले ही पहला ही कोशन ड़न किया था साहिद वहीं तो नहीं है देख लेता हूँ कोशन मैंने कर दिया चार पांच और कोशन नमबर 8 आठ के बाद 9 यानि अगली क्लास में खतम कर देंगे इसको यानि अगली क्लास कली है रेगलर क्लास ले रहे हैं तो अब बता दीजिए किसका क्या डाउट है जो बच्चे लाइव क्लास में हैं अब बता दीजिए अब बता दीजिए